हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हमने ग्राफ के बारे में पढ़ा था, Motion in one dimension का, Position टाइम के ग्राफ में ग्राफ, Velocity टाइम में ग्राफ, Acceleration टाइम में ग्राफ वगैरह पढ़ा था। आज हम लोग उसके आगे बढ़ेंगे Motion in one dimension में, ठीक है। देखेंगे कि Acceleration को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या होगा, Velocity को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या होगा, ये सब हम लोग देखेंगे। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास हम लोग। ये देखो, यहाँ पर देखो, पहले यहाँ देखो, ये बॉडी है, कोई बॉडी इस पाथ के अलोंग मूव कर रही, पाथ कैसा है, straight line, motion in one dimension की बात हो रही है, straight line path. T equal zero पे बॉडी यहाँ पर है, टी इक्वल टू जीरो पे बॉडी यहाँ पर है, तो इसकी Position कितनी हुई, एक्स not. Position को हम लोग यहाँ से मेजर कर रहे हैं, तो एक्स not क्या कहलाएगा, initial position. T equal zero पे Velocity कितनी है, यू, तो यू कहलाएगी initial velocity, initial velocity, initial position. और टी टाइम बीतने के बाद Velocity you से बदल कर क्या हो गई, वी, और Position एक्स not से बदल कर क्या हो गया, एक्स। तो वी क्या हो गया, Velocity आफ्टर टाइम टी, और एक्स क्या हो गया, position after time t, x position after time t हो गया, ठीक है। तो यहां से लेकर यहां तक का ये क्या कहलाएगा, Displacement. टी टाइम के अंदर ये क्या कहलाएगा, Displacement. तो तुम देखो इस फिगर में कि टी इक्वल टू जीरो पर जो Position है वो कितना है, एक्स not, जो Velocity है वो कितनी है, यू, और जो Displacement है वो कितना है, Displacement. टी इक्वल जीरो पे Displacement कितना है, जीरो, बिल्कुल सही जीरो। क्यों जीरो भाई? अगर तुम मान लो Distance तुम दिल्ली से नाप रहे हो, अगर तुम Distance दिल्ली से नाप रहे हो तो दिल्ली का Distance कितना कहलाएगा, जीरो। सिमिलरली Displacement हम लोग यहां से मेजर कर रहे हैं तो यहां का Displacement जो है वो कितना कहलाएगा, जीरो। तो टी इक्वल जीरो पे ये क्या हो गया, Position, ये क्या हो गई, Velocity, और ये क्या गया, displacement, initial position, initial velocity, ठीक है। तो कभी भी क्वेश्चन में अगर नहीं दिया है कि टी इक्वल टू जीरो पे Position कितना है, टी इक्वल टू जीरो पे Position नहीं दिया है कितना है, तो अपने मन से तुम टी इक्वल जीरो का Position जीरो मत मानना, जीरो मत मानना, कुछ मान लेना, एक्स not वगैरह कुछ मान लेना, जीरो मत अपने मन से। अगर जीरो दिया है तो बात खत्म, जीरो लेंगे। अगर जीरो नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया है, तो अपने मन से जीरो नहीं मानेंगे। टी इक्वल जीरो पे अगर क्वेश्चन में दिया है कि Velocity क्या है, जीरो, तो जीरो। अगर कुछ नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया है तो आप जीरो नहीं मानेंगे, कुछ यू वगैरह कुछ मान लेंगे। टी इक्वल जीरो पे Displacement के बारे में कुछ नहीं दिया कि टी इक्वल जीरो पे Displacement कितना है, तो आप अपने मन से टी इक्वल जीरो पे Displacement जीरो मान सकते हैं, जीरो मान सकते हैं। तो टी इक्वल जीरो पे अपने मन से Position जीरो मत मानना, अपने मन से Velocity जीरो मत मानना, लेकिन Displacement आप अपने मन से जीरो एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है, ओके, जैसा कि इस फिगर में दिख रहा है।
ओके, इस यहाँ पे तुम देखो, यहाँ मैंने क्या क्या दिखाया, यहाँ पे मैंने एक्स नॉट दिखाया, यू दिखाया, वी दिखाया, एस और एक्स दिखाया और ये ए, ए दिखाया। इन इन क्वांटिटीज में ये चारों वेरिएबल हो सकते हैं, ये चारों वेरिएबल हो सकते हैं, लेकिन एक्स नॉट और यू क्या कहलाएगा, कांस्टेंट। इनिशियल Velocity, कोई भी चीज अगर इनिशियल है तो क्या कहलाएगा, कांस्टेंट। तो यहाँ पे यू क्या कहलाएगा, कांस्टेंट, जो कि क्या है, इनिशियल Velocity. एक्स नॉट, मैं ये नहीं कह रहा कि Velocity कांस्टेंट है, मैं कह रहा हूं कि इनिशियल Velocity यू जो है वो कांस्टेंट टर्म कहलाएगा, इनिशियल Position एक्स नॉट कहलाएगा। भाई ये बताओ, मान लो बॉडी यहाँ है, बॉडी यहाँ से यहाँ आगे बढ़ती जा रही, आगे बढ़ती जा रही, आगे बढ़ती जा रही, तो बॉडी यहाँ है तो भी इनिशियल Velocity क्या कहलाऊंगा, यू. बॉडी यहाँ से यहाँ पहुंच जाए तो भी इनिशियल Velocity कितनी होगी, यू। तो यहाँ पर ये और ये कांस्टेंट है, बाकी चारों क्या कहलाएंगे, ये चारों वेरिएबल हो सकते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। पहले बात करते हैं Acceleration की। हमें पता है कि Acceleration इक्वल्स टू क्या होता है, या पहले हम लोग चलो बात करते हैं Velocity की। ठीक है, तो Velocity equals to, Velocity is equals to क्या होता है, dx by dt। अब मैंने क्या किया, x यहाँ Position, टाइम को मैंने ट्रांसफर किया तो dx इक्वल टू कितना हो गया, vdt। टाइम को मैंने ट्रांसफर किया, dx equals to vdt हो गया। अब इसके बाद मैंने इसको इंटीग्रेट किया, इसके बाद मैंने इसको इंटीग्रेट किया, इस इक्वेशन को मैंने इंटीग्रेट कर दिया, ठीक, यहाँ पे इंटीग्रेट कर दिया। तुम देखो फिगर में क्लियर है कि t इक्वल टू जीरो पे, t इक्वल टू जीरो पे जो Position है ये कितना है, t इक्वल जीरो पे जो Position है वो कितना है, x नॉट, और t टाइम के बाद जो Position है वो कितनी है, x। t टाइम के बाद जो Position है वो कितनी है, x। याद रखना अगर इंटीग्रेशन में यहाँ पर dx है तो लिमिट किसका आएगा, x का। अगर यहाँ पे कोई dy है तो लिमिट किसका आएगा, y का। अगर यहाँ कुछ यहाँ dv है तो लिमिट किसकी आएगी, Velocity की। यहाँ अगर कुछ ऐसा dt है तो यहाँ लिमिट किसका आएगा, टाइम का। तो यहाँ पे dt है तो यहाँ लिमिट टाइम का आएगा, और dx है तो यहाँ लिमिट किसका आएगा, x का। तुम देख सकते हो कि t इक्वल जीरो पे Position कितना है, x नॉट, और t टाइम पे Position कितना हो गया, x। अब चलो इसको इंटीग्रेट करते हैं। हमें पता है कि dx का जो इंटीग्रेशन होगा वो कितना होगा, x माइनस एक्स नॉट. जो dx है उस dx का इंटीग्रेशन कितना होगा, x माइनस एक्स नॉट. ठीक है, तो x minus x naught equals to कितना आ गया, इंटीग्रल vdt। लिमिट है यहाँ पे, लिमिट है, मैं बस दिखा नहीं रहा, लिमिट यहाँ पे लिखी गई है x माइनस एक्स नॉट. तो तुम फिगर में देख सकते हो कि x माइनस एक्स नॉट क्या है, Displacement. और वैसे भी हमें याद भी होना चाहिए कि final position minus initial position क्या होता है, Displacement. तो इससे हमने क्या सीखा कि Velocity को अगर टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर लिया जाए तो हमें क्या मिलेगा, Displacement. Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से Displacement मिलेगा। ठीक है, याद रखना इस चीज को। ये जो अभी हमने सीखा इसको हम लोग एक और तरीके से ला सकते हैं, एक और तरीके से ये चीज यहाँ पे हम लोग पहुंच सकते हैं। कैसे, तुम यहाँ पे देखो, यहाँ पर तुम देखो, जैसे मैंने यहाँ पे Velocity dx by D लिखा था, वैसे आपको पता होगा कि Velocity को हम लोग ds by D T भी लिख सकते हैं, Velocity को ds by D T भी लिख सकते हैं। मैंने टाइम को ट्रांसफ़र किया और टाइम को ट्रांसफ़र करने के बाद इस इक्वेशन को मैंने इंटीग्रेट किया। टाइम को ट्रांसफ़र करने के बाद मैंने इस इक्वेशन को इंटीग्रेट किया। तुम देख लो इस फिगर में देखो कि t इक्वल टू जीरो पर जो Displacement है वो कितना है, जीरो, और t टाइम बीतने के बाद जो Displacement है वो कितना है, s। तो इस ds का इंटीग्रेशन कितना होगा, s माइनस, लिमिट पुट करने के बाद s माइनस जीरो होगा, तो ये क्या बचेगा, ये क्या बचेगा s, और ये क्या बचेगा v dt। देखो यहाँ से भी इसको हमने ये लिखा तो भी हम लोग यहाँ तक पहुँच गए, इसको हमने ये लिखा तो भी यहाँ तक पहुँच गए। दोनों तुम देख लो कि Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से हमें क्या मिलेगा, Displacement. ठीक है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, हमेशा कहता हूँ कि आप लोग को नोट्स प्रॉपरली बनाना है, आप लोग को इस तरह से पढ़ना है जैसे कि आप लोग लाइव पढ़ रहे हो, क्लासरूम में लाइव पढ़ रहे हो, आपको इस तरह से क्लास में रिकॉर्डिंग क्लास को आपको देखना है प्रॉपरली। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कि Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से क्या मिलेगा, Displacement. आप चाहो तो हमेशा वीडियो को रोक के हमेशा नोट्स बनाना, आपको कुछ कुछ पढ़ा आपने, वीडियो को रोका, नोट्स बनाया, फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ, अगर मैं पढ़ाते पढ़ाते तुम नोट्स बना पा रहे हो तो और अच्छी बात है, लेकिन समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नोट्स बनाना इंपॉर्टेंट है लेकिन कम इंपॉर्टेंट है इन कंपेरिजन टू समझने के। ये हो गया हमारा Displacement. ठीक है, तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे कि डिस की Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से हमें क्या मिलेगा, Displacement. ओके, ये बात हो गई। अब आगे बढ़े, अगर हम लोग बात करें Acceleration की, ठीक है, Acceleration की बात की जाए, यहाँ तक बात होगी। अब आगे बात करते हैं, हमें पता है कि Acceleration जो होता है वो क्या होता है, dv by D T. मैंने टाइम को ट्रांसफ़र किया और टाइम को ट्रांसफ़र करने के बाद यहाँ पे मैंने टाइम को ट्रांसफ़र किया और टाइम को ट्रांसफ़र करने के बाद मैंने इसको इंटीग्रेट किया, इसको मैंने ऐसे इंटीग्रेट किया, T इक्वल टू जी, यहाँ पे लिमिट टाइम का आएगा और यहाँ लिमिट किसका आएगा, Velocity का। T इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी, u, ऊपर याद करो फिगर में मैं दिखा दूं, t इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी है, u। तो t टाइम बीतने के, t इक्वल जीरो पे Velocity कितनी है, u, और t टाइम बीतने के बाद Velocity कितनी है, v। t टाइम बीतने के बाद जो Velocity है वो कितनी है, v। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, v माइनस you, और v minus u equals to integral a d t, और v minus u final velocity minus initial velocity, final velocity minus initial velocity कहलाएगी चेंज इन Velocity. ये हमारी हो गई चेंज इन Velocity. इसका मतलब Acceleration को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से Velocity नहीं मिलेगी, Velocity नहीं मिलेगी, क्या मिलेगी, चेंज इन Velocity. Acceleration को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से हमें चेंज इन Velocity मिलेगी। ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, ओके, लिख लेंगे इसको। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमने क्या देखा कि Velocity को Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से क्या मिलता है, क्या मिलता है? Displacement मिलता है कि चेंज इन Position मिलता है? Displacement या चेंज इन Position, दोनों, Displacement कहें या चेंज इन Position कहें, बात एक ही है। तो Velocity को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से हमने ऊपर पढ़ा कि क्या मिलता है, Displacement, Displacement मिलता है। फिर हमने ऊपर ये भी पढ़ा, अभी अभी यहाँ पे हमने ये भी पढ़ा कि Acceleration को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से, Acceleration को Acceleration को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से याद रखना Velocity नहीं मिलेगी, Velocity नहीं मिलेगी, क्या मिलेगी? चेंज इन Velocity मिलेगी। ठीक है, ये भी याद रखेंगे। और एक चीज़ और मैं बता दूं, Velocity को इंटीग्रेट करने से Displacement मिलता है। सिमिलरली अगर Speed, Speed को, Speed क्या होता है? Velocity का मैग्नीट्यूड, Velocity के मैग्नीट्यूड को हम लोग Speed बोलते हैं। अगर Speed को हम लोग टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? जल्दी सोचो, सोचो क्या मिलेगा? अगर हम लोग Speed को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं तो बिल्कुल सही बात, अगर Speed को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट किया जाए तो हमें जो मिलेगा वो क्या मिलेगा? Distance covered. Distance covered कहो या Distance ट्रेवल्ड कहो, बात एक ही है। तो इसको इंटीग्रेट करने से हमें Distance covered मिलेगा। इसको प्रॉपरली आप अपनी कॉपी पे नोट कर लेंगे। ठीक है, ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़े। ओके, तो यहाँ देखें, यहाँ देखो, ये हमारा Velocity और टाइम में ग्राफ है, Velocity और टाइम में ग्राफ है। तुम यहाँ पे देख सकते हो कि यहां से लेकर यहां तक इतने टाइम इंटरवल के लिए, यहां से लेकर यहां तक इतने टाइम इंटरवल के लिए जो हमने Velocity और टाइम में ये जो हमने ग्राफ ड्रॉ किया, ये हमारा Velocity और टाइम के बीच में जो ग्राफ है, इस ग्राफ में इतने टाइम इंटरवल के लिए हमने इस ग्राफ के नीचे का, इस ग्राफ के नीचे का हमने ये एरिया निकाला, इस ग्राफ के नीचे का हमने ये एरिया निकाला। तो पूछा कि ये एरिया किसके इक्वल होगा, इस ग्राफ के नीचे का ये एरिया किसके इक्वल होगा, ये पूछा है कि एरिया किसके इक्वल होगा। बताओ किसके इक्वल होगा, जल्दी बताओ, जल्दी सोचो, किस quantity, area under velocity time graph gives, क्या देगा ये, ये कौन सी क्वांटिटी देगा, जल्दी। जैसा कि हम लोग मैथमेटिक्स में पढ़ चुके हैं, बेसिक मैथमेटिक्स में, बेसिक मैथमेटिक्स में हम लोग पढ़ चुके हैं, मैं आप लोग को याद दिलाऊं, क्या अगर y और x के बीच में ग्राफ ड्रॉ करें, y और x के बीच में लेट से हम लोग ये ग्राफ ड्रॉ करें, ये ग्राफ ड्रॉ किया और उस ग्राफ के नीचे का ये जो एरिया होता है, उस ग्राफ के नीचे का ये एरिया आपको याद होगा, ये एरिया होता है इंटीग्रल वाई डी एक्स। ये हम लोग पढ़ चुके हैं बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ते वक्त, ये चीज़ हम लोग पढ़ चुके हैं कि ये एरिया क्या होगा, integral y d x, area integral y d x होगा। कहाँ से कहाँ तक, इसको इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक करेंगे? अगर एरिया हमने x1 से लेकर x2 तक लिया है तो इसका इंटीग्रेशन जो होगा वो x1 से लेकर x2 तक इसका ये इंटीग्रेशन होगा। ठीक है, याद रखना ये हम लोग पढ़ चुके हैं, नहीं याद आया तो अब देख लो तुम, अब देख लो y और x में ग्राफ ड्रॉ करें, इसका एरिया इसके बराबर होगा। मान लिया कि हमने, हमने आ, p और q में ग्राफ ड्रॉ किया, p और q में ग्राफ ड्रॉ किया, p क्या है, q क्या है, कोई है पता नहीं p और q क्या, बस p कोई वेरिएबल है, कोई और q और कोई वेरिएबल है, और p और q आपस में डिपेंड कर रहे हैं एक दूसरे पे। तो p और q में हमने ग्राफ ड्रॉ किया, ये ग्राफ मिला, तो बताओ इसका एरिया किसके बराबर होगा? अगर ये p और q है तो एरिया किसके इक्वल होगा, जल्दी बताओ। इंटीग्रल एरिया क्या था, integral y dx, y में कौन है p और x में कौन है q, तो एरिया क्या होगा, integral p d q, area integral p d q होगा। ठीक है, area integral p d q होगा। तो हमने क्लियर हो गया कि अगर ये y है, ये x है, तो area integral y d x होगा। बस मैं आपको याद दिला रहा था। तो ऐसे यहाँ पे देखें, ये Velocity और टाइम में ग्राफ है, Motion in one dimension के लिए ये Velocity और टाइम में ग्राफ है, तो इसका एरिया हम लोग पढ़ चुके हैं। यहां से इसका एरिया अगर इंटीग्रल y dx था, सोच, सोचो सोचो इसका एरिया क्या होगा, बिल्कुल सही, इसका एरिया क्या होगा, इंटीग्रल v dt, इसका एरिया इंटीग्रल v dt होगा। और अभी हमने ऊपर पढ़ा, जस्ट इसके पहले पढ़ा कि इंटीग्रल v dt क्या होता है, इंटीग्रल v dt क्या होता है। बेसिक मैथमेटिक्स ने कहा कि एरिया ये होता है, और आज हमने पढ़ा कि इसकी वैल्यू क्या होती है, Displacement के इक्वल। इसका मतलब कि Velocity और टाइम में जो ग्राफ होगा उसका जो एरिया होगा वो Displacement के बराबर होगा। तो area under velocity time graph gives the displacement, gives the displacement. ठीक है, जल्दी से इसको अपनी कॉपी पे लिखें, इस स्टेटमेंट को अपनी कॉपी पे लिखें। इसको लिखना है, ये लिखेंगे, ये लिखेंगे, ये लिखेंगे, आपकी मर्जी, आपको ये लिखना है कि नहीं लिखना है। ठीक है, अगर आपको याद है तो इसको लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको यहां से यहां तक लिखना है। आपको नहीं पता है तो इसको भी लिख लेंगे आप लोग। तो याद रखना, area under velocity time graph, velocity time graph gives displacement. ठीक है, ओके, याद रहेगा। आगे बढ़े, और याद रखना एक चीज ये कि जब Velocity पॉजिटिव होगी तो Displacement क्या कहलाएगा, पॉजिटिव। जब Velocity निगेटिव होगी तो Displacement भी क्या होगा, निगेटिव। जितने टाइम इंटरवल के लिए Velocity पॉजिटिव होगी उतने टाइम इंटरवल का Displacement पॉजिटिव होगा, जितने टाइम इंटरवल के लिए Velocity निगेटिव होगी उतने टाइम इंटरवल के लिए Displacement भी क्या होगा, निगेटिव। ठीक है, पॉजिटिव और negative motion in one dimension में पॉजिटिव और निगेटिव का मतलब किससे होता है, डायरेक्शन से। Velocity अगर मान लीजिए इस डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव कहा तो Velocity पॉजिटिव है, इधर है, निगेटिव है, इधर है, वही बात Displacement के लिए। तो चलो ये तो area under the curve velocity time graph हो गया। अब बात करें हम लोग area under the curve acceleration time graph की। वो ऊपर Velocity टाइम ग्राफ था और ये हमारा Acceleration टाइम ग्राफ है। जल्दी बताओ इस Acceleration टाइम ग्राफ का एरिया किसके इक्वल होगा, जल्दी।
Acceleration टाइम का graph, area under acceleration time graph gives, जल्दी जल्दी सोचो क्या होगा। बिल्कुल सही सोचा आपने। एरिया क्या होता है? Integral y dx, area integral y dx होता है। यहाँ पे तुम देखो कि y की जगह क्या लिखूंगा, Acceleration, और x की जगह क्या लिखूंगा, टाइम। तो y की जगह मैंने Acceleration लिखा और x की जगह क्या लिखा, टाइम। तो एरिया क्या हो गया, इंटीग्रल एडीटी। और अभी हमने आज ही पढ़ा, इसके पहले आज ही पढ़ा कि इंटीग्रल एडीटी, Acceleration को टाइम के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने से क्या मिलता है, चेंज इन Velocity. इसका मतलब Acceleration टाइम में जो ग्राफ है उसका जो एरिया होगा वो क्या देगा, change in velocity, change in velocity. ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखेंगे। तो इस तरह से इसका एरिया हमें क्या मिला, चेंज इन Velocity मिला। ठीक है, लिख लो इसको, इसको लिख लेंगे। Area under the curve in acceleration time graph gives the velocity नहीं, change in velocity, change in velocity. और वही बात, जितने टाइम इंटरवल के लिए Acceleration पॉजिटिव होगा, चेंज इन Velocity पॉजिटिव होगी, और जितने टाइम इंटरवल के लिए Acceleration नेगेटिव होगा, चेंज इन Velocity क्या होगी, नेगेटिव। ठीक है, तो सुनो, हाँ, position time graph, velocity time graph, acceleration time graph. Position time graph, नहीं, अगर मैं बात करूं स्लोप ऑफ टेंजेंट की और मैं बात करूं एरिया अंडर द कर्व की, स्लोप ऑफ टेंजेंट और एरिया अंडर द कर्व, मतलब, मतलब देखो कि मैं क्या कहना चाहता हूं। देखिए ये तो लिख लिया होगा आपने, हाँ यहां बताओ, बताओ Position टाइम का स्लोप क्या होगा, Position टाइम का slope of tangent, slope of tangent जल्दी बताओ। Position टाइम में हम लोग ग्राफ ड्रॉ करें, Position टाइम में हम लोग अगर ग्राफ ड्रॉ करें, ग्राफ Position टाइम में ग्राफ ड्रॉ करें तो उसके टेंजेंट का स्लोप क्या देगा, Velocity. Position टाइम के टेंजेंट का स्लोप हम लोग पढ़ चुके, बहुत पहले पढ़ चुके हैं कि Position टाइम के टेंजेंट का स्लोप जो देगा वो हमें क्या देगा, Velocity. ठीक, Velocity टाइम के टेंजेंट का स्लोप हमें क्या देगा, Acceleration. Velocity टाइम के टेंजेंट का स्लोप क्या देगा, Acceleration. Acceleration टाइम के टेंजेंट का स्लोप क्या देगा, ये हमने नहीं पढ़ा, ये कुछ देगा लेकिन ये हमने नहीं पढ़ा।
ठीक है, इसके स्लोप का अलग से कोई नाम नहीं है भाई। इसका स्लोप क्या होता है, dx by t, velocity हुआ। इसका स्लोप क्या होगा, dv by dt, dv by dt acceleration. इसका स्लोप क्या होगा, dA by dt, dA by dt, और dA by dt का अलग से हमने इसको कोई नाम नहीं दिया है, ठीक है, अलग से हमने कोई नाम नहीं दिया। ये dx by t velocity, dv by t acceleration. अब यहाँ पे आ जाए एरिया अंडर द कर्व, बताओ Velocity टाइम का एरिया अंडर द कर्व क्या होगा? Velocity टाइम का area under the curve displacement, velocity और टाइम का area under the curve displacement आज पढ़ा। Acceleration टाइम का एरिया अंडर द कर्व क्या होगा, अभी हमने पढ़ा change in velocity, change in velocity. और Position टाइम का एरिया अंडर द कर्व क्या होगा, ये हमने नहीं पढ़ा, इसका हमने कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है। इसका स्लोप Velocity, इसका स्लोप Acceleration, इसका एरिया Displacement और इसका एरिया चेंज इन Velocity, इसको भी आप लोग अपनी कॉपी पे प्रॉपरली उतार लेंगे, नोट कर लेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये हमारा Velocity और टाइम के बीच में ग्राफ है, ये हमारा Velocity और टाइम के बीच में ग्राफ है। पूछा है कि जीरो से लेके दस सेकंड तक का Displacement कितना होगा और जीरो से लेके टेन सेकंड तक का Distance ट्रेवल कितना होगा। तो जीरो से टेन सेकंड तक का हमें Displacement और जीरो से टेन सेकंड तक का हमें Distance ट्रेवल निकालना है कि Distance ट्रेवल्ड कितना होगा। निकालो, जल्दी निकालो। ठीक है, सुनो, देखिए इधर, हाँ तो आपने ट्राई कर लिया होगा, उम्मीद है, मैं करता हूं। अभी हमने पढ़ा कि Velocity टाइम का एरिया क्या होता है, Displacement. इसका एरिया निकालेंगे, इसका area perpendicular into base by two, perpendicular eight, base कितना है टू, इसका एरिया जो आएगा वो कितना आएगा एट, इसका एरिया एट और इसका एरिया एट, तो Displacement कितना हुआ एट, तो जीरो से लेके टू सेकंड तक का Displacement कितना हुआ एट, कैसा एट प्लस एट। ऐसे टू से लेके फोर सेकंड तक का इतने एरिया की बात करें, ये टू और ये एट, तो एरिया क्या होगा सिक्सटीन, तो Displacement कितना होगा सिक्सटीन, और प्लस सिक्सटीन को लिखा, Velocity पॉजिटिव तो Displacement क्या होगा पॉजिटिव। अगेन यहां से यहां तक की बात करें तो यहां से यहां तक का इस ट्रायंगल का एरिया, इस ट्रायंगल का एरिया फिर से कितना आ जाएगा एट, तो Displacement क्या होगा प्लस एट, एरिया मतलब Displacement. अब यहां से यहां तक देखें, यहां से यहां तक का जो एरिया आएगा वो कितना आएगा फाइव, एरिया फाइव है तो Displacement जो है वो कितना होगा फाइव, एरिया फाइव तो Displacement जो है वो फाइव होगा, लेकिन Velocity निगेटिव है तो Displacement क्या कहलाएगा माइनस फाइव। अगेन इसकी बात करें, इसका भी एरिया फाइव आएगा तो Displacement फाइव और Velocity निगेटिव है तो Displacement कितना होगा माइनस फाइव, माइनस फाइव ये होगा।
हमें क्या क्या निकालना है? Displacement निकालना है, Distance ट्रेवल निकालना है, Average Velocity निकालनी है, Average Speed निकालनी है फ्रॉम जीरो टू टेन सेकेंड। ठीक है, चलो निकालते हैं। तो यहाँ पर देखो, अगर मैं इस पाथ की बात करूं, पाथ, लेट्स से मैं पाथ ले लूं, इस बॉडी का ये पाथ है, हमें पता है कि पाथ कैसा है, straight line, t equal to zero पर, इसको मैं, मैं t इक्वल जीरो बोल रहा हूं, मान लो t इक्वल जीरो है, t इक्वल टू जीरो पर Displacement कितना है, जीरो, Velocity तो जीरो से लेकर टू सेकेंड तक, जीरो से ये टू सेकेंड तक हुआ, फिर टू से लेकर टू से लेकर फोर सेकेंड तक हुआ, जीरो से टू, फिर टू से फोर, फिर फोर से हम लोग कहाँ पहुंचे, सिक्स सेकेंड पे। ठीक है, तो यहाँ पर देखो तुम जीरो से लेकर टू सेकेंड तक का Displacement कितना है, जीरो से टू सेकेंड का Displacement जो है वो कितना है, एट, एट मीटर, तो ये एट मीटर है। फिर टू से लेकर फोर तक का कितना है, सिक्सटीन मीटर, फिर फोर से लेकर सिक्स तक का Displacement कितना है, एट मीटर। अब बात करेंगे सिक्स के बाद, सिक्स के बाद Velocity जीरो से लेकर सिक्स तक Velocity क्या थी, पॉजिटिव। राइट डायरेक्शन को मैंने क्या बोला है, पॉजिटिव, तो जीरो से लेकर सिक्स सेकंड तक Velocity पॉजिटिव है, मतलब बॉडी राइट जा रही है। राइट को मैंने पॉजिटिव बोला, बॉडी राइट जा रही है। लेकिन सिक्स सेकंड के बाद Velocity निगेटिव हो गई, Velocity निगेटिव हो गई मतलब लेफ्ट हो गई, लेफ्ट। तो सिक्स सेकंड के बाद Velocity निगेटिव हो गई मतलब लेफ्ट हो गई। तो सिक्स सेकंड के बाद Velocity निगेटिव हो गई मतलब ये लेफ्ट हो गई। तो ये बॉडी सिक्स सेकंड के बाद इधर जाएगी। तो पहले बॉडी राइट गई और फिर बॉडी लेफ्ट जाएगी। ठीक है, ये हो गया। सिक्स से लेकर सिक्स सेकेंड से लेकर एट सेकेंड तक बॉडी यहां पहुंची, कितना लेफ्ट में कितना गई, माइनस Displacement कितना, माइनस फाइव, माइनस का मतलब लेफ्ट, कितना लेफ्ट गया, फाइव मीटर, लेफ्ट कितना गया, फाइव मीटर। फिर एट से लेकर टेन सेकेंड तक, एट से लेकर टेन सेकेंड तक Displacement कितना, माइनस फाइव, फिर वो लेफ्ट में कितना गया, फाइव मीटर। ठीक है, तो ये हो गया। तुम यहां पर देखो t equal to six second पर Velocity कितनी है, जीरो। नॉर्मली ऐसा होता है कि जब भी बॉडी अपनी Velocity का डायरेक्शन चेंज करती है, जहां पर बॉडी अपनी Velocity का डायरेक्शन चेंज करती है उस मोमेंट पर Velocity क्या होती है, जीरो। तुम यहां पर देखो, यहां पर Velocity क्या है, जीरो। इसके पहले Velocity क्या थी, राइट, और इसके बाद Velocity क्या है, लेफ्ट। जब भी Velocity अपना डायरेक्शन चेंज करेगी उस मोमेंट पर जो Velocity होगी वो कितनी होगी, जीरो। तुम देखो इस बॉडी को अगर मैं ऊपर फेंकूं तो बॉडी यहां मैक्सिमम हाइट पहुंची, हमें पता है कि मैक्सिमम हाइट पर Velocity क्या होती है, जीरो। लेकिन मैक्सिमम हाइट से पहले Velocity क्या है, अपवर्ड, और मैक्सिमम हाइट के बाद Velocity क्या है, डाउनवर्ड। जब भी डायरेक्शन चेंज होगा Velocity क्या होगी, जीरो। ठीक है, तो अब देखते हैं कि जीरो से टेन सेकंड तक का, जीरो से टेन सेकंड तक का Displacement कितना होगा। तो कितना राइट गया, एट मीटर, तो eight plus sixteen twenty four plus eight thirty two, thirty two right गया, थर्टी टू राइट गया और फिर कितना लेफ्ट आ गया, फाइव और फाइव लेफ्ट आ गया। तो बॉडी यहाँ पर थी, यहाँ पहुंची, तो ये हमारा टेन सेकेंड तक का, ये टेन सेकेंड तक का Displacement कहलाएगा, जो कि कितना होगा, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी टू मीटर होगा। Displacement को पाथ से मतलब नहीं, कहाँ थे कहाँ पहुंचे, थर्टी टू राइट गया, टेन लेफ्ट गया, तो Displacement कितना हो गया, ट्वेंटी टू मीटर। लेकिन अगर Distance ट्रेवल की बात करें, अगर मैं Distance ट्रेवल की बात करूंगा तो Distance ट्रेवल जो है वो, वो देखते हैं कि कितना होगा। Distance जो कवर्ड हुआ, तो राइट कितना गया थर्टी टू मीटर और लेफ्ट कितना गया टेन मीटर, तो थर्टी टू प्लस टेन जो है वो कहलाएगा फोर्टी टू मीटर। तो Distance जो ट्रेवल्ड हुआ वो बिल्कुल वो सिर्फ और सिर्फ क्या कहलाएगा, फोर्टी टू, सॉरी वो फोर्टी टू मीटर कहलाएगा। Displacement ट्वेंटी टू मीटर और Distance covered फोर्टी टू मीटर। इस पाथ को आप लोग जरूर ड्रॉ करेंगे कि पहले ये राइट गया और फिर ये लेफ्ट गया। तो इस तरह से हमने Displacement और Distance ट्रेवल निकाल लिया। फिर पूछा है कि Average Velocity क्या होगी, जल्दी सोचो, जीरो, जल्दी सोचो, जीरो से लेकर टेन सेकंड तक की Average Velocity क्या होगी, जीरो से टेन सेकंड तक की Average Velocity क्या होगी, जवाब दो। ये हमारा Velocity टाइम में ग्राफ है, जीरो से लेकर टेन सेकंड तक Average Velocity. तो तुमको पता है Average Velocity क्या होता है, displacement upon time interval. Displacement कितना है यहां से यहां तक का ट्वेंटी टू और टाइम इंटरवल कितना है टेन, तो Average Velocity क्या हो गई two point two metre per second, two point two metre per second. ऐसे Average Speed की बात करें, Average Speed क्या होगा, distance travelled upon time interval. यहां से लेकर यहां तक का जो Distance ट्रेवल्ड है वो कितना है फोर्टी टू मीटर, और फोर्टी टू को टेन से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या होगा four point two metre per second average speed हुई और two point two metre per second average velocity हुई। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। ठीक है, इस पाथ को जरूर दिखाएंगे। वैसे बिना पाथ ड्रॉ किए भी आप यहां से भी आंसर निकाल सकते हैं, बस लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए मैंने अब ये पाथ भी ड्रॉ कर दिया। तो ये बात हुई। तो ये ग्राफ था हमारा Velocity और टाइम के बीच का ग्राफ। Displacement निकाला, Distance निकाला, Average Velocity निकाली, Average Speed निकाली। Average Velocity के लिए हमें क्या निकालना होता है, Average Velocity होती है total displacement upon total time interval, average speed total distance upon total time interval. अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। ये ग्राफ हमारा Velocity और टाइम के बीच का था, इसको नोट कर लेंगे। अगला ग्राफ जो है वो हमारा Acceleration टाइम के बीच में है। ये ग्राफ आप देख सकते हो कि ये ग्राफ जो है हमारा Acceleration और टाइम के बीच में ये ग्राफ है। हाँ, तो हम लोग बात करेंगे Acceleration टाइम ग्राफ की। Acceleration टाइम ग्राफ ये है। क्वेश्चन गिवन है कि t इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी है, फाइव मीटर पर सेकंड। ये हमारा ग्राफ है। तो पूछा है कि t equal to four second पे Velocity कितनी होगी, t equal to eight second पे Velocity कितनी होगी और t equal to ten second पे Velocity कितनी होगी। जल्दी से वीडियो को रोक के आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। फोर पे Velocity, एट पे Velocity, टेन पे Velocity, जल्दी करो।
ठीक है, चलो अब मैं करता हूं, आपने ट्राई कर लिया होगा। ये एरिया कितना होगा, ये area six into four by two, तो एरिया कितना हो गया ट्वेल्व। ये एरिया भी six into four by two, ये भी कितना होगा ट्वेल्व। ये area two into three by two, ये कितना हो गया थ्री। ठीक, ओके। तो बताओ क्या t equal to four second पे Velocity, तो t equal to four second पे Velocity कितनी हुई ट्वेल्व, यहां तक का एरिया ट्वेल्व है। T equal to eight second तक की Velocity twelve plus twelve twenty four, और t equal to ten second तक velocity twenty four minus three twenty one. Four second तक का ट्वेल्व, एट सेकेंड तक का ट्वेंटी फोर और टेन सेकेंड तक का ट्वेंटी वन। क्या ऐसा ही आंसर? क्या ऐसा ही है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि Acceleration टाइम का एरिया Velocity नहीं देता। इसका एरिया, ये जो एरिया है ये Velocity नहीं देता, क्या देता है ये? Change in velocity. Velocity नहीं मिलती हमें, क्या मिलती है? चेंज इन Velocity मिलती है। तो ये गलत है, बिल्कुल गलत है। ठीक है, ये गलत है। सही क्या है वो देखते हैं। यहां देखें तो जीरो से लेकर फोर सेकंड तक का चेंज इन Velocity, चेंज का मतलब क्या होता है? Final minus initial. तो जीरो से लेकर फोर सेकंड तक का जो चेंज है वो कितना कहलाएगा? ट्वेल्व। जीरो से फोर सेकंड तक का चेंज कितना कहलाएगा? ट्वेल्व। जीरो से लेकर एट सेकंड तक का, जीरो से एट सेकंड तक का चेंज कितना कहलाएगा? ट्वेंटी फोर। और जीरो से लेकर टेन सेकंड तक का चेंज जो है वो कितना कहलाएगा? जीरो से टेन सेकंड तक का जो चेंज है वो क्या कहलाएगा? ट्वेंटी वन। ठीक है, तो जीरो से फोर तक का चेंज, चेंज क्या होगा? Final minus initial twelve. Zero से एट का change final minus initial twenty four. Zero से टेन का चेंज फाइनल माइनस इनिशियल कितना होगा? Twenty one. Change in velocity ये होगा। यहाँ पे v0 का मतलब है velocity at t equal to zero, velocity at t equal to four, velocity at t equal to eight, velocity at t equal to ten. तो हम लोग ग्राफ देखकर, अगर इस क्वेश्चन को ना पढ़ें, ग्राफ देखकर, सिर्फ ग्राफ देखकर Velocity नहीं निकाल पाएंगे। ग्राफ देख के हम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ क्या निकाल सकते हैं? Change in velocity. सिर्फ और सिर्फ हम लोग चेंज इन Velocity को निकाल सकते हैं। अब तुम यहां पे देखो, अब इसकी हेल्प से आंसर आ जाएगा। T इक्वल जीरो पे Velocity कितनी है? फाइव मीटर पर सेकंड। ये हमने निकाला नहीं है, ये क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन में गिवन है कि t इक्वल टू जीरो पे Velocity कितनी है? Four metre per second, sorry five metre per second. तो यहाँ पे फाइव पुट कर दिया तो we four की वैल्यू कितनी आ गई? सेवनटीन मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे फाइव पुट कर दिया तो we eight की वैल्यू कितनी आ गई? Twenty nine metre per second. Similarly यहाँ पे फाइव पुट कर दिया तो we ten की वैल्यू क्या आ गई? ट्वेंटी वन। We ten की वैल्यू कितनी आ गई? Twenty one plus five, twenty six metre per second. इस तरह से हमें ये आंसर मिला।
V zero, V four, V eight और वी टेन. ठीक, ये हो गया, क्लियर हो गया, ठीक है। अच्छा, तो ग्राफ से हम लोग चेंज इन Velocity निकाल सकते हैं। वी जीरो गिवन था, पुट किया, ये आंसर आ गया। हाँ, तो जीरो से फोर का चेंज ट्वेल्व, जीरो से एट का चेंज ट्वेंटी फोर, जीरो से टेन का चेंज ट्वेंटी वन। अगर मैं कहूँ कि वी फोर से वी एट का चेंज कितना होगा, V eight minus V four, हाँ तो V eight minus V four कितना कहलाएगा, ट्वेल्व। और यहाँ से एट से टेन तक का, तो V ten minus V eight क्या कहलाएगा, minus three. V ten minus V eight क्या कहलाएगा, माइनस थ्री। तो वी फोर को अगर यहाँ सेवनटीन रख दें तो सेवनटीन प्लस ट्वेल्व क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन। वी एट यहाँ ट्वेंटी नाइन रख दें तो ट्वेंटी नाइन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स, ये हो जाएगा। और याद रखना अगर Acceleration पॉजिटिव है तो change in velocity, acceleration positive है तो उतने टाइम इंटरवल के लिए चेंज इन Velocity क्या होगी, पॉजिटिव। लेकिन तुम देखो एट से लेकर टेन सेकंड तक Acceleration निगेटिव है तो इतने टाइम इंटरवल के लिए तो चेंज इन Velocity होगी वो क्या होगी, निगेटिव। तो जितने टाइम इंटरवल के लिए Acceleration निगेटिव होगा उतने टाइम इंटरवल के लिए जो चेंज इन Velocity होगी वो निगेटिव होगी। ठीक, तुम बताओ किस मोमेंट पे बॉडी अपनी Velocity का डायरेक्शन चेंज कर रही, किस मोमेंट पे बॉडी अपनी Velocity का डायरेक्शन चेंज कर रही, फोर सेकंड पे कि एट सेकंड पे कि किस सेकंड पे, किस मोमेंट पे बॉडी अपनी Velocity का डायरेक्शन चेंज कर रही है, जल्दी बताओ। ठीक है, मतलब किस बॉडी, मतलब डायरेक्शन, मतलब पहले बॉडी राइट जा रही थी बाद में लेफ्ट गई मान लो, तो किस मोमेंट पे डायरेक्शन चेंज हुआ, क्या एट सेकंड पे? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। एट सेकंड पे Velocity का डायरेक्शन चेंज नहीं हो रहा, एट सेकंड पर Acceleration का डायरेक्शन चेंज हो रहा, एट सेकंड पर Velocity जीरो नहीं है, एट सेकंड पर Acceleration जीरो है, एट सेकंड से पहले Acceleration क्या है, पॉजिटिव, एट सेकंड के बाद Acceleration निगेटिव है, Velocity नहीं। अगर मैं इसका पाथ ड्रॉ करूं, चलो मैं आपका वैसे क्वेश्चन सॉल्व हो गया, लेकिन थोड़ा इसके बारे में और डिटेल में देखते हैं। इसके पाथ की बात की जाए, चलो मैं इसका पाथ ड्रॉ करूं। लेट्स से पाथ है, तो t इक्वल टू जीरो पर मान लो इसको मैं बोलूं t इक्वल टू जीरो, तो हमें पता है कि t इक्वल टू जीरो पर Velocity जो है वो कितनी है, फाइव मीटर पर सेकेंड गिवन है, प्लस फाइव। राइट डायरेक्शन को मैंने क्या बोला है, पॉजिटिव, तो जो राइट होगा वो प्लस होगा, जो लेफ्ट होगा वो माइनस होगा। तो t इक्वल टू जीरो पे Velocity कितनी है, five. t equal to four second पे, t equal to four second पे Velocity जो हुई वो कितनी हुई, सेवनटीन मीटर पर सेकेंड। फिर t equal to eight second पे, t equal to eight second पे जो Velocity हुई वो कितनी हुई, ट्वेंटी नाइन मीटर पर सेकेंड। और t equal to ten second पे, t equal to ten second पे जो Velocity हुई वो ट्वेंटी सिक्स मीटर पर सेकेंड हुई। तुम देख सकते हो जीरो पे, फोर पे, एट पे, टेन पे, इन सब पे Velocity क्या है? Positive, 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 positive मतलब राइट, Velocity पॉजिटिव है, राइट है, राइट है, राइट है, राइट है, Velocity क्या है? पॉजिटिव। बॉडी किधर जाती है, Velocity की तरफ कि Acceleration की तरफ? बिल्कुल Velocity की तरफ। बॉडी उधर जाएगी जिधर क्या होगी? Velocity. Velocity राइट है तो बॉडी राइट जाएगी, Velocity लेफ्ट है तो बॉडी लेफ्ट जाएगी, बॉडी Velocity की तरफ जाएगी। तो जीरो पे, फोर सेकंड पे, एट सेकंड पे, टेन सेकंड पे लगातार Velocity क्या है? पॉजिटिव। तो टेन सेकंड के बाद भी बॉडी राइट जाएगी, एट पे भी बॉडी राइट जाएगी। तुम यहां पे देखो, जीरो से लेकर एट सेकंड तक, जीरो से लेकर एट सेकंड तक की मैं अगर बात करता हूं तो जीरो से लेकर एट सेकंड तक Acceleration पॉजिटिव है, मतलब Acceleration राइट है। जीरो से लेकर एट सेकंड तक Acceleration पॉजिटिव मतलब Acceleration राइट है। हाँ, एट सेकंड के बाद Acceleration क्या हुआ? निगेटिव, और एट सेकंड के बाद Acceleration नेगेटिव हुआ, मतलब Acceleration किधर हुआ? लेफ्ट। तो एट सेकंड पे Acceleration ने अपना डायरेक्शन चेंज किया, Velocity ने अपना डायरेक्शन चेंज नहीं किया। पहले भी Velocity राइट थी, बाद में Velocity राइट है, तो एट सेकंड पे डायरेक्शन चेंज Velocity का नहीं हुआ, तो बॉडी राइट ही जाएगी, लेफ्ट नहीं जा रही है एट सेकंड पे। एट सेकंड पे रिपीट करता हूं मैं, एट सेकंड पे Acceleration का डायरेक्शन चेंज हुआ, Velocity का नहीं, ठीक है। हाँ, अब वो अलग बात है, जब तक Acceleration क्या होगा, Velocity के पैरेलल Speed बढ़ेगी, तो जीरो से लेकर एट सेकंड तक Acceleration क्या है, Velocity के पैरेलल, तो Speed बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, और एट सेकंड के बाद, एट सेकंड के बाद Acceleration क्या हो गया, Velocity के अपोजिट, तब Speed घट रही है इसके बाद, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। मुझे मेन ये बताना था कि एट सेकंड पे बॉडी ने अपना Velocity का डायरेक्शन चेंज नहीं किया, Acceleration का डायरेक्शन चेंज किया। ये बात कंप्लीट हुई, आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखो, यहां पे इस अगले क्वेश्चन में Velocity और टाइम में ग्राफ दिया है, Velocity और टाइम में ग्राफ गिवन है, और हमें Acceleration, सॉरी, ये तुम यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन में, यहाँ पे Velocity और टाइम में ग्राफ गिवन है और हमें Displacement और टाइम में ग्राफ निकालना है। सोचो, वीडियो को रोक के सोचो कि अगर Velocity और टाइम में ग्राफ ऐसा है तो Acceleration और टाइम में ग्राफ कैसा होगा। जल्दी, ये ग्राफ Velocity टाइम के बीच का है। तुम देखो यहाँ पे, यहां से लेकर यहां तक Velocity बढ़ी और इसके बाद Velocity घटी, और यहां पे आके फिर से Velocity क्या होगी, जीरो। यहां पर Velocity क्या है, मैक्सिमम। ये ग्राफ Velocity और टाइम के बीच का है, तो आपको ड्रॉ करना है Displacement और टाइम के बीच का ग्राफ। Displacement और टाइम के बीच का आपको ग्राफ ड्रॉ करना है, ठीक है। वीडियो को रोक के करें, ठीक है। चलो, उम्मीद है कि आपने ट्राई कर लिया होगा। अब मैं करता हूं तो ऐसे ही, ऐसे इसको मैं फोर सेकंड लिख दूं, इसको मैंने ऐसे फोर सेकंड लिख दिया, इसको मैंने एट सेकंड लिख दिया।
फोर सेकेंड तक Velocity बढ़ी और फोर सेकेंड के बाद Velocity घटी, ठीक है। तो कुछ लोगों ने ग्राफ ये ड्रॉ किया, Velocity टाइम का, सॉरी Displacement टाइम का ग्राफ। कुछ लोगों ने ऐसा ग्राफ ड्रॉ किया, ठीक है। कुछ लोगों ने ग्राफ कुछ ऐसा ड्रॉ किया, ये ग्राफ कि फोर सेकेंड तक, एट सेकेंड तक। कुछ लोग ये ड्रॉ करते हैं, कुछ लोग ये ड्रॉ करते हैं, कुछ लोग Displacement टाइम का ग्राफ कुछ ऐसा कुछ ग्राफ ड्रॉ करते हैं, कुछ लोग यही ड्रॉ कर देते हैं कि Displacement और टाइम का ग्राफ यही होगा, ऐसा कुछ। अगर ये ये क्वेश्चन का ग्राफ है, अगर Velocity टाइम का ग्राफ गिवन है तो कुछ लोग ये सोचते हैं Displacement टाइम का ग्राफ, Displacement टाइम का ग्राफ, Displacement टाइम ग्राफ, Displacement टाइम का ग्राफ। जल्दी सोच के बताओ कि इनमें से कौन सा ग्राफ सही है। चलो एक और ड्रॉ कर लेता हूं, एक और मैं दिखा देता हूं, और वो ग्राफ कुछ ऐसा है। इनमें से कौन सा एक ग्राफ सही है? जल्दी सोचो कि कौन सा एक ग्राफ सही है। ठीक है, अब मैं बताता हूं कि कौन सा सही है। मान लो कि तुम बाइक चला रहे हो, कार चला रहे हो, इस डायरेक्शन में तुम कार चला रहे हो, ठीक है। कार तुमने चलाना स्टार्ट किया, ये ग्राफ क्या कहता है कि t इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी है, जीरो। ग्राफ चलाना स्टार्ट किया, सॉरी कार चलाना स्टार्ट किया, फोर सेकेंड तक Velocity बढ़ रही है और फोर सेकेंड के बाद Velocity घट रही है। तो इस जीरो से लेके फोर सेकेंड तक अगर तुम कार चला रहे हो तो तुम्हारा पैर किस पे है? फोर सेकेंड तक तुम्हारा पैर किस पे है? ब्रेक पे है कि एक्सेलेरेटर पे है? ब्रेक पे है कि एक्सेलेरेटर पे है? एक्सेलरेटर पे है, क्योंकि तुम्हारी Speed बढ़ रही। तो जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक तुम्हारा, अगर तुम कार चला रहे हो तो तुम्हारा जो पैर है वो एक्सेलरेटर पे है, तुम्हारे उसकी Speed बढ़ाई। फोर सेकेंड के बाद तुम्हारा, तुमने क्या किया, तुमने कार को रिवर्स गियर पे लेके आए, मतलब कि तुम अपनी कार को पीछे लेके आ रहे हो कि ब्रेक दबाए? बताओ। चार सेकंड के बाद तुमने क्या किया है, ब्रेक लगाया है कि कार को पीछे लेके आए, रिवर्स लेके आए हो कार को? जल्दी बताओ। चार सेकंड के बाद Velocity कम हो रही है, और Velocity कम हो रही मतलब हमने ब्रेक लगाया है। चार सेकंड के बाद ब्रेक लगाया है, ब्रेक लगाने के बाद जब तक कार रुक नहीं आती तब तक कार किधर जाएगी? पहले कार जीरो से लेकर फोर सेकंड तक कार राइट जा रही थी, फोर सेकंड पे हमने ब्रेक लगाया, ब्रेक लगाने के बाद कार जब तक रुक नहीं जाती तब तक कार राइट जाएगी कि लेफ्ट जाएगी? ऑब्वियसली बेवकूफ हूं, ब्रेक लगाओगे तो भी तो कार राइट जाके ही रुकेगी। पहले अगर राइट जा रही थी तो ब्रेक लगाने के बाद कार राइट जाके ही रुकेगी। तो इसका मतलब फोर सेकंड तक अगर कार राइट जा रही थी तो फोर से लेकर एट सेकंड तक भी कार राइट ही जाएगी।
राइट ही जाएगी। हाँ, बस यहाँ से यहाँ तक राइट गया, यहाँ से यहाँ तक भी राइट जाएगा, बस यहाँ से यहाँ तक Speed बढ़ी और यहाँ से यहाँ तक Speed घटी। तो जीरो से लेकर एट सेकेंड तक, जीरो से लेकर एट सेकेंड तक लगातार कार राइट गई, राइट गई, राइट गई। तो जीरो से लेकर एट सेकेंड तक लगातार, जीरो से लेकर एट सेकेंड तक लगातार कार का Displacement बढ़ा, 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 Displacement इंक्रीज किया। तो ये ग्राफ गलत क्यों है? तो ये ग्राफ कहता है कि फोर सेकेंड तक Displacement बढ़ा और फिर घटा, ये गलत है। ये क्यों गलत है? वही चीज ये भी कह रहा है कि Displacement पहले इंक्रीज किया फिर डिक्रीज किया, ये भी कहता है कि इंक्रीज किया फिर डिक्रीज किया, ये भी कहता है कि Displacement पहले इंक्रीज किया फिर डिक्रीज किया, ये भी कहता है कि इंक्रीज किया तो डिक्रीज किया। तो ये सारे के सारा सारे ग्राफ जो हुए वो गलत हुए। क्यों गलत हुए? क्योंकि फोर सेकेंड के बाद भी कार राइट जा रही है, फोर सेकेंड के बाद भी Displacement बढ़ेगा, तो जीरो से लेकर एट सेकेंड तक Displacement बढ़ेगा, बढ़ेगा, बढ़ेगा। तो सारे के सारे ग्राफ इस कारण से गलत होते हैं। ये सब गलत है, इनमें से कोई सा भी ग्राफ सही नहीं था, सारे ग्राफ गलत थे। तो सही ग्राफ क्या है? चलो सही ग्राफ मैं ड्रॉ करने की कोशिश करता हूं। हाँ, तो यहां पे देखें Displacement टाइम का हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, ग्राफ ड्रॉ करते हैं। यहां पर देखो Velocity टाइम का ग्राफ, Velocity और टाइम का ग्राफ स्ट्रेट लाइन है। जब ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है तो इस ग्राफ का, इस ग्राफ का स्लोप जो होगा वो कांस्टेंट होगा और ये एंगल 90 से कम है तो स्लोप जो होगा वो कांस्टेंट होगा और पॉजिटिव होगा। और Velocity और टाइम का जो स्लोप होता है वो क्या होता है? Acceleration. इसका मतलब कि यहां से लेकर यहां तक का Acceleration कांस्टेंट है और पॉजिटिव है। फिर यहां की बात करें, यहां से लेकर यहां तक भी स्ट्रेट लाइन है, यहां भी स्ट्रेट लाइन, तो यहां का भी स्लोप क्या होगा? कांस्टेंट। लेकिन ये एंगल क्या है? 90 से ज्यादा, तो स्लोप tan theta क्या होगा? निगेटिव। फिर से वही बात कि Velocity और टाइम का जो स्लोप है वो Acceleration होता है, तो इसका मतलब कि यहाँ से यहाँ तक का Acceleration पॉजिटिव है और यहाँ से यहाँ तक का Acceleration नेगेटिव है। अच्छा, यहाँ से लेकर यहाँ तक की Velocity कैसी है? Velocity पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है? क्योंकि ग्राफ इस लाइन, ये Velocity ग्राफ है, Velocity इस लाइन के ऊपर, तो Velocity क्या है? पॉजिटिव। और यहाँ से लेकर यहाँ तक की Velocity पॉजिटिव है। तो हमने देखा कि Velocity तो दोनों पॉजिटिव हैं, लेकिन Acceleration ये वाला पॉजिटिव और ये वाला Acceleration नेगेटिव है और कांस्टेंट है। हम लोग पढ़ चुके हैं कि अगर Acceleration कांस्टेंट हो तो Displacement time graph, Displacement time graph और Position टाइम ग्राफ पैराबोलिक होता है, पैराबोलिक। तो Acceleration कांस्टेंट तो यहाँ ग्राफ क्या होगा? पैराबोलिक। Acceleration कांस्टेंट तो ये ग्राफ क्या होगा? पैराबोलिक, पैराबोलिक।
ठीक है, मैं आप लोग को याद दिलाऊं, अगर Displacement टाइम में ग्राफ अगर हंसते हुए चेहरे से, याद है ना, Displacement टाइम में ग्राफ अगर हंसते हुए चेहरे से मैच करता है तो Acceleration क्या होता है, पॉजिटिव। और रोते हुए चेहरे से मैच करता है, रोते हुए या दुखी चेहरे से, दुखी चेहरे से मैच करता है, अरे जब मैं दुखी होऊंगा, ये बात कर चुका मैं पिछली क्लास में, पिछली क्लास में, हंसते हुए चेहरे से मैच किया तो Acceleration पॉजिटिव होगा, दुखी चेहरे से मैच किया तो Acceleration क्या होगा, नेगेटिव। ठीक है, अब बताओ, और हमने ये भी देखा था इस पूरे का Acceleration पॉजिटिव है, लेकिन Displacement टाइम का स्लोप जो होता है वो क्या होता है, Velocity, स्लोप Velocity होता है। तो यहां से देखो, इस ग्राफ का स्लोप पॉजिटिव है तो Velocity क्या होगी, पॉजिटिव। इस ग्राफ का स्लोप निगेटिव है, स्लोप निगेटिव तो Velocity क्या होगी, निगेटिव। सिमिलरली यहां का देखें, इस ग्राफ का स्लोप कैसा है, पॉजिटिव, इस लेफ्ट ग्राफ का, लेफ्ट ग्राफ का स्लोप पॉजिटिव तो Velocity कैसी होगी, पॉजिटिव, और राइट ग्राफ का स्लोप निगेटिव तो Velocity कैसी होगी, निगेटिव, Velocity निगेटिव होगी, ऐसा कि हमने देखा। ठीक है, तो इस पूरे का Acceleration पॉजिटिव है, आधे की Velocity निगेटिव, आधे की Velocity पॉजिटिव। इस पूरे का Acceleration निगेटिव है, आधे की Velocity पॉजिटिव, आधे की Velocity निगेटिव। हमें तो दोनों Velocity पॉजिटिव चाहिए, निगेटिव इस ग्राफ में हमें निगेटिव Velocity नहीं चाहिए, तो निगेटिव वाली Velocity मैं हटा दे रहा हूं, हमें निगेटिव Velocity नहीं चाहिए तो निगेटिव वाली Velocity हटा दे रहा हूं। इसका मतलब कि जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक का ग्राफ इससे मैच करेगा। हाँ, तो जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक का Velocity और Acceleration दोनों पॉजिटिव हैं, ग्राफ इससे मैच करेगा, और फोर से लेकर एट सेकेंड तक ग्राफ इससे मैच करेगा। अभी ग्राफ ड्रॉ नहीं किया, ग्राफ का कर्व ड्रॉ कर रहा हूं। अब स्टार्ट करता हूं ड्रॉ करना ग्राफ। तो देखो जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक, और दोनों पैरा Acceleration कांस्टेंट है तो ग्राफ कैसा होगा, पैराबोलिक। तो जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक का ग्राफ ये हुआ, ठीक, जहां पे Velocity भी क्या है, पॉजिटिव, Acceleration भी क्या है, पॉजिटिव, और ये पैराबोला है क्योंकि Acceleration कांस्टेंट है तो ग्राफ पैराबोला होता है। ये हो गया ग्राफ। अब बताओ इस फोर सेकंड के बाद बताओ ग्राफ किधर जाएगा, ऊपर या नीचे? अभी ग्राफ ड्रॉ नहीं किया मैं, पूछ रहा हूं ग्राफ जाएगा किधर, ऊपर कि नीचे? जैसे कि मैंने समझाया कि फोर सेकंड के बाद भी Displacement बढ़ेगा तो ग्राफ ऊपर ही जाएगा, और ग्राफ किस तरह से, इस तरह से ऊपर जाएगा, इस तरह से ऊपर जाएगा, तो ग्राफ जो होगा वो कुछ इस टाइप से होगा। तो ये भी कर्व था और ये भी कर्व हुआ। इस कर्व का Velocity कैसी है, पॉजिटिव, लेकिन Acceleration कैसा है, निगेटिव। ये ड्रॉ कर लेंगे, ये हमारा ग्राफ कंप्लीट हुआ।
ठीक, ग्राफ यहाँ पे कंटिन्यूअस होगा आराम से, ओके ठीक, ये बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन बढ़े। इस नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कि किस मोमेंट पे, किस मोमेंट पे Velocity मैक्सिमम है। यहाँ पे देखो, पहले Acceleration इंक्रीज किया और फिर Acceleration डिक्रीज किया, पहले Acceleration इंक्रीज किया फिर Acceleration डिक्रीज किया। तो पूछा है इस ग्राफ के बारे में कि किस मोमेंट पे Velocity जो है वो मैक्सिमम है, t equal to five second पे कि किस किस मोमेंट पे Velocity मैक्सिमम है, ये पूछा है। सोचो सोचो, देखिए हम लोग को ऐसा लगता है कि फाइव सेकेंड पे Velocity क्या है, मैक्सिमम। फाइव सेकेंड तक Acceleration बढ़ रहा और फाइव सेकेंड के बाद Acceleration घट रहा। ये मान लो कि at what moment velocity is maximum, ये मानते हुए कि ये दिया हुआ मान लो at t equal to zero velocity zero, ये गिवन है, ठीक है ना। मान लो कि टी इक्वल जीरो पे Velocity जीरो है, तो फाइव सेकेंड तक Acceleration बढ़ा और फाइव सेकेंड के बाद Acceleration घटा, तो पूछा है कि Velocity कहाँ मैक्सिमम है। कुछ लोग बोलते हैं फाइव सेकेंड पे नहीं, फाइव सेकेंड पे तो Acceleration मैक्सिमम है, Acceleration मैक्सिमम, और जरूरी नहीं कि जहाँ Acceleration मैक्सिमम हो वहां पर Velocity क्या हो, मैक्सिमम। हाँ, तो कहां पर Velocity मैक्सिमम है इस इस फिगर में? बिल्कुल सही सोचा आपने, टेन सेकेंड पे Velocity क्या है, मैक्सिमम। कैसे, तुम देख लो, जीरो से लेके फाइव सेकेंड तक मान लो ये पाथ है, ये पाथ है, जैसा कि मैंने कहा कि t इक्वल टू जीरो पे मान लो कि Velocity कितनी है, जीरो, और जीरो से राइट डायरेक्शन को मैंने पॉजिटिव बोला, तो जीरो से लेके फाइव सेकेंड तक Acceleration कैसा है, पॉजिटिव। तो जीरो से लेकर फाइव सेकेंड तक Acceleration पॉजिटिव है, मतलब राइट है, तो राइट में इसकी Velocity बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, राइट में इसकी Velocity बढ़ते बढ़ते मान लो we one हो गई, राइट में इसकी Velocity बढ़ते बढ़ते we one हो गई। अब फाइव से लेकर टेन सेकेंड तक, फाइव से लेकर टेन सेकेंड तक तुम देखो कि फाइव से लेकर टेन सेकेंड तक Acceleration कैसा है, positive negative, acceleration positive negative. Graph अभी भी क्या है, ऊपर, और ग्राफ ऊपर होने का मतलब कि Acceleration कैसा है, पॉजिटिव, मतलब Acceleration राइट है कि लेफ्ट, राइट है। फाइव सेकेंड तक भी Acceleration पॉजिटिव राइट है और फाइव के बाद भी Acceleration पॉजिटिव राइट है।
क्या ये Acceleration Velocity के पैरेलल है? हाँ, और अगर Acceleration Velocity के पैरेलल है तो Speed बढ़ेगी। अगर Acceleration Velocity के पैरेलल Speed बढ़ेगी तो यहाँ पे Speed बढ़ेगी और Speed v1 से बढ़ते बढ़ते v2 हो जाएगी, v2 हो जाएगी। ठीक है, सुनो, बिल्कुल सही बात है कि 5 से लेकर 10 सेकेंड तक ये Acceleration घट रहा है, भले ही Acceleration डिक्रीज कर रहा, लेकिन ये Acceleration Velocity के पैरेलल है, और जब तक Acceleration Velocity के पैरेलल है तब तक Speed बढ़ेगी, तो Speed v1 से बढ़ते बढ़ते क्या हो जाएगी, v2, v2 हो जाएगी। तो 10 सेकेंड पर तुम अगर, अगर मैं इसको निकालूं तो इसका एरिया क्या होता है, चेंज इन Velocity, तो यहाँ पर चेंज इन Velocity क्या होगा, 20, तो सॉल्व करने पर v1 जो आएगा वो 20 आएगा, क्योंकि इनिशियल Velocity कितनी है, 0, और ये भी फिर से कितना आ गया 20, तो ये वैल्यू कितनी आएगी 40 प्लस 40। तो यहाँ पर देखो तुम एकदम क्लियर दिख रहा है कि 5 पर नहीं 10 सेकंड पर Velocity क्या है, मैक्सिमम। तो इसको लिख लेंगे कि Velocity is maximum, Velocity is maximum at t equal to 10 second, और जब Velocity मैक्सिमम है उस मोमेंट पे, उस मोमेंट पे Acceleration जो है कितना है, 0। Velocity maximum at t equal to 10 second when acceleration equal to 0। जब Acceleration 0 है उस वक्त हमारी Velocity क्या है, मैक्सिमम। और ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, अभी हमने ऊपर भी देखा था, मैं याद दिलाऊं, ये देखो ऊपर ये रहा, हमने क्या देखा था t equal to 8 second पे, एकदम क्लियर दिख रहा है कि t equal to 4 पे नहीं, t equal to 4 पर Acceleration क्या है, मैक्सिमम, लेकिन t equal to 8 पर देखो 4 पर Velocity कितनी है, 17, और 8 पे कितना 29। t equal to 8 पर जो second, t equal to 8 second पे जो Velocity वो क्या है, मैक्सिमम। कब, जब Acceleration कितना है, 0। हाँ, 8 के बाद Velocity घटी, 8 के बाद Velocity घटी, लेकिन 8 पर जो Velocity है वो कैसी Velocity है, मैक्सिमम Velocity है। ठीक है, तो ये गलती मत करना। तो बताओ क्या ये पॉसिबल है क्या कि Acceleration, क्या ये पॉसिबल है क्या कि Acceleration डिक्रीज हो और Velocity इंक्रीज हो, क्या ये पॉसिबल है? जवाब दो। Acceleration डिक्रीज हो और Velocity इंक्रीज हो, क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल। 5 से लेकर 10 सेकंड तक Acceleration तो डिक्रीज कर रहा, Acceleration डिक्रीज कर रहा, लेकिन Velocity इंक्रीज कर रही, बिल्कुल ये पॉसिबल है। ठीक, तुम बताओ अब क्या, हाँ ये बताओ क्या डिक्रीजिंग Acceleration को रिटार्डेशन कहते हैं क्या? बताओ क्या डिक्रीजिंग Acceleration रिटार्डेशन कहलाता है? यस या नो?
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। डिक्रीजिंग Acceleration जो है वो रिटार्डेशन नहीं कहलाता। ये बात मैं पहले भी कह चुका हूं, फिर से मैं बोल रहा हूं, इंपॉर्टेंट पॉइंट इसलिए फिर से बोल रहा हूं कि डिक्रीजिंग Acceleration अलग चीज है और रिटार्डेशन अलग चीज है। रिटार्डेशन किसको कहते हैं? जब Acceleration Velocity के अपोजिट हो तो ऐसा Acceleration कहलाता है रिटार्डेशन या डी Acceleration. डी Acceleration तुम फटाफट बताना, जवाब देना मेरी बात का, बताओ। ये यहां देखो, फर्स्ट थ्री फिगर में Acceleration Velocity के पैरेलल है और लास्ट थ्री फिगर में Acceleration जो है Velocity के अपोजिट है। इस क्वेश्चन में गिवन है, पहले फिगर में Acceleration इंक्रीज कर रहा, दूसरे फिगर में Acceleration डिक्रीज कर रहा और तीसरे फिगर में Acceleration कांस्टेंट है। Acceleration कांस्टेंट है। फर्स्ट फिगर में Acceleration इंक्रीज कर रहा, सेकंड में Acceleration डिक्रीज कर रहा और थर्ड फिगर में जो Acceleration है वो कैसा है? Constant. Increase decrease constant, increase decrease constant. बताओ इसकी बात करो, क्या कहते हो इसमें Speed, Speed बढ़ेगी या घटेगी? Speed इंक्रीज करेगी डिक्रीज करेगी? इंक्रीज करेगी। यहां पे Speed, ये Acceleration घट रहा है, Acceleration घट रहा है, क्या कहते हो Speed डिक्रीज की इंक्रीज? बिल्कुल सही। यहां पे Acceleration कांस्टेंट है, क्या Speed कांस्टेंट होगी? क्या Acceleration कांस्टेंट, क्या Speed कांस्टेंट होगी? बिल्कुल नहीं। Acceleration जब तक Velocity के पैरेलल होगा तब तक Speed बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, तीनों में Speed बढ़ेगी, चाहे Acceleration बढ़े, चाहे Acceleration घटे और चाहे Acceleration कांस्टेंट रहे। भले Acceleration कांस्टेंट है लेकिन Acceleration है, Acceleration जीरो तो नहीं है ना, Acceleration कुछ ना कुछ है, भले वो कांस्टेंट हो। अगर वो Acceleration Velocity के पैरेलल है तो Speed बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी। सिमिलरली यहाँ पे Speed, इन तीनों में Speed जो है वो डिक्रीज करेगी क्योंकि तीनों में Acceleration जो है Velocity के अपोजिट है। अगर Acceleration Velocity के अपोजिट हो, अगर Acceleration Velocity के अपोजिट हो तो Speed घटेगी घटेगी घटेगी, चाहे Acceleration, चाहे Acceleration इंक्रीज कर रहा हो, चाहे Acceleration इंक्रीज कर रहा, चाहे Acceleration डिक्रीज कर रहा, चाहे Acceleration कांस्टेंट हो, तीनों केस में Speed घटेगी। और यहां पे चाहे Acceleration बढ़े, चाहे Acceleration इंक्रीज कर रहा, चाहे डिक्रीज कर रहा, चाहे कांस्टेंट हो, Speed को तो बढ़ना है। हाँ तो बताओ हमने क्या देखा, घटता हुआ Acceleration भी Speed को बढ़ा सकता है, डिक्रीजिंग Acceleration भी Speed को बढ़ा सकता है।
और इंक्रीजिंग Acceleration Speed को कम कर सकता है। कुछ भी, कुछ भी पॉसिबल है, डिपेंड्स कि पैरेलल है कि अपोजिट। तो बताओ इन तीनों में से रिटार्डेशन कौन सा है? इन तीनों में रिटार्डेशन कौन सा है? कोई भी नहीं, तीनों के तीनों में कोई भी रिटार्डेशन नहीं है। ये Acceleration घट रहा है लेकिन इसको रिटार्डेशन नहीं कहेंगे, रिटार्डेशन नहीं। इन तीनों में रिटार्डेशन कौन सा है? इन तीनों में कौन रिटार्डेशन? तीनों, तीनों के तीनों Acceleration क्या है? Velocity के अपोजिट। तो ये भी क्या है रिटार्डेशन, ये भी क्या है रिटार्डेशन, ये भी क्या है रिटार्डेशन, तीनों के तीनों रिटार्डेशन है। तो घटता हुआ Acceleration अलग चीज है और रिटार्डेशन अलग चीज है। लिख लेंगे कॉपी पे अपने, लिखो इसको, लिखो कि decreasing acceleration is not the retardation. लिखो इसको कॉपी में कि decreasing acceleration is not the retardation, घटता हुआ Acceleration रिटार्डेशन नहीं कहलाता। ठीक, ठीक है, चलो ये हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक अच्छा क्वेश्चन है यहाँ। यहाँ पर देखो ये ग्राफ Acceleration, ध्यान देना ये ग्राफ हमारा Acceleration टाइम के बीच का ग्राफ नहीं है, गलती मत करना। ये ग्राफ हमारा Acceleration और Position के बीच में ग्राफ है। Acceleration और Position के बीच में हमारा ये ग्राफ है, Acceleration Position. ये टू मीटर है, ये फोर मीटर है और ये Acceleration सिक्सटीन है। ये रहा ग्राफ। X इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी है? प्लस सिक्स। अगर x इक्वल जीरो पर Velocity प्लस सिक्स है तो पूछा है किस ग्राफ की मैक्सिमम, इस, इस मोशन की मैक्सिमम Velocity क्या होगी? जल्दी बताओ इस मोशन की क्या होगी मैक्सिमम Velocity, फटाफट बताओ आराम से, वीडियो को रोक के तुम सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, वीडियो को रोको, सॉल्व करो। ओके, उम्मीद है कि आपने ट्राई कर लिया होगा। ठीक है, अब मैं करता हूं, मैं इसको सॉल्व करता हूं, कैसे सॉल्व होगा ये। इसका अगर मैं एरिया देखूं, ये तो बात क्लियर हो चुकी है कि x इक्वल टू फोर पर Velocity क्या होगी? मैक्सिमम। क्यों होगी मैक्सिमम? X इक्वल टू जीरो पर, ये x इक्वल टू जीरो है, उस पर Velocity कितनी है? प्लस सिक्स। और जीरो से लेकर फोर सेकेंड तक Acceleration, सॉरी जीरो से लेकर फोर मीटर तक, जीरो से लेकर फोर मीटर तक Acceleration पॉजिटिव है। और राइट को मैंने क्या बोला है? पॉजिटिव। तो जीरो से लेकर फोर तक Acceleration किधर है? राइट। तो Velocity बढ़ेगी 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 बढ़ेगी, तो फोर पे जाके Velocity जो होगी वो मैक्सिमम होगी। पूछा है यही मैक्सिमम Velocity कितनी होगी, हमें ये मैक्सिमम Velocity निकालनी है। तो हमने इसका एरिया निकाला, इसका हमने एरिया निकाला, एरिया कितना आएगा? Sixteen into four by two, thirty two. Area कितना आएगा? Thirty two.
एरिया 32 आया। एरिया को हमने क्या बोल दिया, एरिया को हमने क्या बोला, ये जो एरिया आया उसको हमने क्या बोला, चेंज इन Velocity. उस एरिया को हमने चेंज इन Velocity बोला। चेंज इन Velocity क्या होगी, final velocity minus initial velocity. Area 32, change in velocity, final velocity minus initial velocity. V four minus V zero, V zero की वैल्यू कितनी है, 6, ये 6 है तो 32 प्लस 6 38। बताओ ये जो मैं किया ये सही है कि गलत है? अभी जो मैंने किया ये सही किया कि गलत किया? बिल्कुल गलत किया, क्योंकि इस ग्राफ का एरिया चेंज इन Velocity बिल्कुल नहीं होगा। इसका एरिया चेंज इन Velocity नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई चेंज इन Velocity? अरे इसलिए नहीं होगा क्योंकि area equal to change in velocity तब होता है जब वो ग्राफ किसके बीच का हो, Acceleration टाइम का। ग्राफ Acceleration टाइम के बीच में हो, टाइम, और ये Acceleration Position का है, इसका एरिया चेंज इन Velocity नहीं होगा। तो ये ध्यान रखना, इस बात की गलती मत करना, इसका जो एरिया है वो चेंज इन Velocity नहीं होगा। फिर क्या करें, तो मैं बताता हूं क्या करें। हम लोग ये पढ़ चुके हैं Acceleration इक्वल टू क्या होता है, v dv by dx। Acceleration is equals to v dv by dx होता है। Velocity को इधर लिखा और dx को इधर ट्रांसफर किया। ट्रांसफर करने के बाद फिर मैंने इसको इंटीग्रेट कर दिया। मान लो कि x इक्वल टू जीरो पर Velocity कितनी है, u, और x इक्वल टू x पर Velocity कितनी है, v। X equal to zero पर Velocity u है, इनिशियल Velocity, और x इक्वल टू x पे Velocity कितना, v। इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, इसका मान लो इंटीग्रेशन इंटीग्रेट करूं तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, v square by two, v square by two, और लिमिट पुट करने के बाद, लिमिट पुट करने के बाद जो आएगा वो कितना आएगा, v square by two minus u square by two, v square by two minus u square by two equals to क्या आएगा, इंटीग्रल ए डी एक्स। इसको मैं ऐसे लिख दूं, इसको लिख दूं मैं v square minus u square by two equals to integral a d x. हम लोग पढ़ चुके हैं कि किसी ग्राफ का जो एरिया होता है, एरिया, एरिया क्या होता है, किसी ग्राफ का एरिया क्या होता है, इंटीग्रल वाई डी एक्स। किसी ग्राफ का एरिया क्या होता है, इंटीग्रल वाई डी एक्स। वाई का मतलब, यहां पे वाई का मतलब क्या है, Acceleration, और एक्स का मतलब क्या है, Position. तो जहां वाई है, जहां वाई है वहां पे हमने क्या लिखा, Acceleration, और जहां सॉरी जहाँ y है वहाँ पे हमने क्या लिखा? Acceleration. जहाँ x था वहाँ क्या लिखा? Position. तो इसका एरिया क्या होगा? इंटीग्रल ADX। इस ग्राफ का एरिया इंटीग्रल ADX होगा। तो इंटीग्रल ADX जो होगा वो क्या होगा? इस ग्राफ का एरिया, इस ग्राफ का एरिया, किसका एरिया? Acceleration और Position का जो ग्राफ है उसका जो एरिया होगा, ये एरिया इंटीग्रल ADX होगा। तो इसको मैंने क्या लिखा? एरिया। ठीक, अब काम हो जाएगा हमारा। कैसे? अगर ये जीरो से फोर तक का एरिया है, अगर ये जीरो से फोर तक का एरिया है, अगर ये जीरो से फोर तक का एरिया है तो Velocity क्या होगी? X इक्वल जीरो वाली, और ये Velocity क्या होगी? X इक्वल टू फोर वाली। और x इक्वल टू फोर वाली Velocity में निकालनी है, वही तो मैक्सिमम Velocity v निकालना है, v स्क्वायर। क्वेश्चन में दे रखा है u की वैल्यू क्या दे रखी है? सिक्स। और x इक्वल जीरो पे Velocity क्वेश्चन में गिवन है सिक्स, और एरिया जो आया वो कितना आया? Thirty two. सॉल्व करने पर अभी हमने निकाला था, ये एरिया जो आया था वो कितना आया था? थर्टी टू। तो thirty two into two sixty four, sixty four plus thirty six hundred. Solve करने पर v की वैल्यू क्या आ गई? सॉल्व करने पर v की वैल्यू जो आई वो क्या आ गई? टेन मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से यही क्या हो गई हमारी जो Velocity होगी वही मैक्सिमम Velocity हुई, और जो मैक्सिमम Velocity आई वो कितना आ गया? टेन मीटर पर सेकेंड। ये आ गया आंसर। ठीक है, सिंपल सा। हमने पहले यहाँ लिखा, इसको लिखा, इसको इंटीग्रेट करके ये आया। हम लोग ये देख चुके हैं कि इसका एरिया जो होगा, हमने देखा कि इस ग्राफ का एरिया जो होगा वो इंटीग्रल ADX होगा। तो इंटीग्रल ADX को क्या लिखा? एरिया, और इसको इंटीग्रेट करने से ये आया। एरिया कितना है? थर्टी टू, यू कितना है? सिक्स, सॉल्व किया, वी क्या है? टेन मीटर पर सेकंड। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है। अच्छा क्वेश्चन था, ये रहा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही, देखते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।